नमस्कार दोस्तों, welcome to Agri Shiksha और Agri Shiksha के यूट्यूब प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग जो Mathematics है उसके बारे में, मतलब कि जो समांतर श्रेणी है उसके बारे में पूरा डिस्कशन करेंगे कि अब जो लाइव क्लासेस है वो स्टार्ट हो चुकी है। आज Mathematics का फर्स्ट क्लास है और फर्स्ट क्लास में आपको कोई घबराना नहीं है, अपन बहुत सिंपल तरीके से बताएंगे। फर्स्ट क्लास है Mathematics का, आपको अपने बस अपने दोस्तों तक ये वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। तो जो समांतर श्रेणी है, आज का टॉपिक है समांतर श्रेणी को लेकर के। समांतर श्रेणी में अक्सर करके क्या होता है कि पांच क्वेश्चन आते हैं, पांच क्वेश्चन वो भी अलग-अलग टॉपिक से। एक तो सिंपल क्वेश्चन रहेगा कि आपको जो प-, जो ये पद ज्ञात कीजिए, वो पद ज्ञात कीजिए, इस प्रकार से आएगा, ठीक है, सिंपल से। दूसरा क्वेश्चन रहेगा पदों का योग से, पदों का योग, पदों का, पदों का योग, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन रहेगा वो आता है एपी प्लस जीपी, दोनों मिक्स करके रहेगा। और दो क्वेश्चन ऐसे टाइप का आएगा जो आपसे बनेगा ही नहीं, सीधा बोल रहा हूँ, और क्या बनता ही नहीं भाई वो क्वेश्चन। ऐसा टाइप का क्वेश्चन दे देता, या तो जीपी से दे देगा या तो एचपी से दे देगा, मतलब हरात्मक श्रेणी से, ठीक है। तो आपको जो तीन क्वेश्चन है उसको आपको लेके चलना है, टारगेट रहेगा आपको बारह नंबर इसमें आना चाहिए, इससे ज़्यादा आप लाने का सोच भी नहीं सकते हो एपी में, एपी में नहीं मतलब पूरा Mathematics में, ठीक है। यहाँ पर अपन जो फर्स्ट क्वेश्चन है, ये फॉर्मूला है, इसको अपन पहले डिस्कस कर लेते हैं कि एन पदों का योग, एन पदों का योग के लिए जो फॉर्मूला है वो है, एन पदों का योग का जो फॉर्मूला है T N is equal to, T N is equal to A plus N minus one into D. T N is equal to A plus N minus one into D. T N क्या है, अंतिम पद है, ए क्या है, प्रथम पद है, एन क्या है, पदों की संख्या है, डी क्या है, सर्वांतर है। ये आपको याद रखना, ये फर्स्ट फॉर्मूला है टी एन बराबर A plus N minus one into D. इसी से एक और फॉर्मूला निकल के आया है, वो फॉर्मूला क्या है कि उस जो फॉर्मूला है उसमें यही से निकाले हैं। देखो डी को इधर पक्षांतर कर दिया, अब आपको कैसे टाइप का समझ आएगा कि डी है, ठीक है, उसको कर दिए इसके बटे में, ठीक है, टी एन आया इसके बटे में। सीधा यार आप फॉर्मूला देखो, एक काम करो, ये है डी बराबर T N minus A upon में एन माइनस वन, ठीक है। इसको क्या कर दिए हैं, तोड़ दिए हैं, टी देखो T N minus A, N minus one बचा, डी इसके बटे में आया, ऐसे देखो A A T N minus A equal to N minus one into D, ठीक है। डी को यहीं रखेंगे, एन माइनस वन को इसके बटे में डाल दिए हैं, ठीक है। ये एक फॉर्मूला कब आपको उपयोग करना है, जब आपको सर्वांतर ज्ञात करना होगा, ओनली सर्वांतर। जैसे क्वेश्चन ये दिया रहेगा जिसका पहला पद एक, पहला पद ए एक और अंतिम पद इक्यावन, अंतिम पद इक्यावन मतलब कि टी एन, ठीक है। पदों की संख्या एन रखो फॉर्मूला में और आंसर ले लो भाई सीधा, fifty one minus one twenty six, ये कट फिट के आया आपका दो, ठीक। आगे बढ़, ये वाला फॉर्मूला भी याद रखना कि इसमें सर्वांतर कैसे निकालते हैं, ठीक है। अब आपको पता होगा बोल के नहीं बोल रहा था, लेकिन सर्वांतर निकालने का क्या रहता है कि देखो एक श्रेणी है, एक वाइट पेज ले लेते हैं, इसमें यार आपको पूरा क्लियर करते हैं। वाइट पेज कहाँ चला गया, हाँ देखो फॉर्मूला क्या है, T N is equal to A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला है। ए क्या है, प्रथम पद है, एक श्रेणी लेता हूँ दो चार आठ ये दस, ठीक, ये है अपना ए, ठीक। एन क्या है, पदों की संख्या, ये अपन को इसमें निकालना है, ठीक, पदों की संख्या कितने पद हो सकते हैं इसमें, ठीक है। जो दस लिखा हूं लास्ट में डैश डैश करके, ये आपका है टी एन, ठीक, ये आपका क्या है, टी एन है। और ये तो खिसकेगा नहीं, इरेज करना पड़ेगा इसको, ठीक। और ये जो एन है, पदों की संख्या निकालना है, ये प्रथम पद। अब डी कैसे निकालोगे, तो ये क्या है आपका टी वन, ये है टी टू, ये है टी थ्री, टी थ्री, ठीक है, और ये है आपका टी एन, ये वाला, ये आपका है टी एन, यहीं से बना है कि टी एन माइनस वन, ठीक है, टी एन, एनवा पद, T N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो इसको अपन इरेज करते हैं और यहाँ से लिखता हूँ ये श्रेणी दो चार आठ डैश करके दस, ठीक।
इसमें आपका ये है ए, ये आपका है टी एन, एन आपको ज्ञात करना है जो है पदों की संख्या, वो फॉर्मूले से निकलेगा, ठीक है। और आपको डी कैसे निकालना है, तो ये है आपका, यही आपका जो ए है, ये ए है, यही आपका है टी वन, ठीक, ये आपका है टी टू, ये आपका है टी थ्री, ये आपका है टी एन, ठीक है। तो डी कैसे निकलेगा कि डी बराबर T two minus T one हमेशा, ठीक है, दूसरे पद को पहले पद से आपको घटाना पड़ेगा, ठीक है। कैसे निकलेगा, डी बराबर T two minus T one, श्रेणी क्या था दो चार आठ दस, ये समांतर श्रेणी। आपको पता करना है कि वो भी दे देता है कि कहीं समांतर श्रेणी ही नहीं रहता है, ऐसा टाइप का भी क्वेश्चन आ जाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, देखो दो चार माइनस दो बराबर दो, आठ माइनस चार चार। अब चेक करने के लिए, चेक करने के लिए मैं आपको ये श्रेणी दे रहा था, भाई गलत लिख रहा हूं मैं, कोई कमेंट तो करते। श्रेणी ओ ए पी है ही नहीं वो श्रेणी, मैं जो एग्जाम्पल दे रहा हूँ। एपी श्रेणी में क्या होता है कि दो चार छः आठ दस डैश करके बारह, नहीं तो डैश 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 रहता है, ठीक है। ये आपका एपी श्रेणी है। आपको पहले पता करना है कि श्रेणी एपी में है कि नहीं। चार माइनस दो दो, आठ माइनस छः दो, दस माइनस आठ दो, ये अब है एपी में, ठीक है। वो श्रेणी दिया था, आप कोई कमेंट ही नहीं करता यार कि श्रेणी सर गलत लिख रहे हो, एपी हो ही नहीं सकता बोल के, मतलब आप लोग का ध्यान वगैरह नहीं है लगता है। ध्यान देना है भाई पढ़ाई में, तभी तो रैंक लेके आओगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन वगैरह सॉल्व करते हैं। बहुत सारा क्वेश्चन लेके आया हूँ, सॉल्व करके एक मेथड, दो मेथड, तीन मेथड, चार मेथड, चार चार मेथड से पढ़ाता हूँ मैं मैथ्स को। तो पहला क्वेश्चन तो बता दिया था कि अगर डी निकालना रहेगा तो ये फॉर्मूला इसको नोट करो और जाके सॉल्व करो। देखो ये फॉर्मूला कैसे किया हूँ, रफली बता रहा था, उसमें बना हुआ भी है। अब यदि three x, x minus two और आठ क्या है, ए पी में है। अब तो सर आपने गड़बड़ कर दी ये क्वेश्चन, देखिए ए एक्स वैक्स का फंडा कहाँ से आ गया, तो आपको डरना नहीं है, यहीं से आंसर निकलेगा। तो चौथा पद ज्ञात कीजिए, ठीक है। T two minus T one बराबर T three minus T two, direct किए x minus two minus three x eight minus x plus two. अगर ये माइनस है ठीक है, तो यहाँ पर होता है एट माइनस एक्स फिर माइनस टू, तो ये माइनस के कारण ये क्या हो गया, यहाँ पर प्लस हुआ है, ठीक है, आपको ध्यान देना है। तो minus two x x minus three x x गया, minus two x minus two equal to eight minus x plus two, minus two x, ये एक्स इधर है plus x eight plus two, ये माइनस टू है वो इधर आया प्लस टू माइनस एक्स बराबर ट्वेल्व, एक्स का मान आया माइनस ट्वेल्व, ठीक है, एक्स का मान आया माइनस ट्वेल्व। अब आपको एक्स के मान को यहाँ रखते जाना है सिंपल से, ठीक। माइनस छत्तीस three x three into minus twelve, ठीक, minus twelve minus two x minus two, ठीक, एट दे दिया, आ गया माइनस छत्तीस माइनस बारह माइनस दो आठ, ठीक है, माइनस छत्तीस माइनस चार चौदह और आठ, माइनस चौदह और ये आपका बन गया एक श्रेणी, श्रेणी बना के ये श्रेणी क्वेश्चन ऐसे घुमाया था। अब बोला है कि चौथा पद निकालना है, ठीक है, तो चौथा पद निकालने के लिए आपके पास ए है, ए दिया है कि नहीं दिया है, नहीं दिया है, ठीक, ए दिया है कि नहीं दिया है, नहीं दिया है, डी दिया है, नहीं दिया है। भाई तो आपको दिमाग लगाना है यहाँ पर ट्रिक। जब ये तीन पद दे दिया है कैसे, देखो पहला पद क्या आया माइनस छत्तीस, दूसरा आया माइनस चौदह, तीसरा आया एट। अब माइनस चौदह से माइनस छत्तीस घटाएंगे, कितने का डिफरेंस है, बाईस का डिफरेंस है, बाईस को इसको ऐड कर दिए, आ गया चौथा पद। इससे नहीं निकालना है तो भाई इससे निकालो, टी एन बराबर A plus N minus one into D, इससे भी निकालोगे फिर भी तीस आएगा। ए का मान रखो माइनस छत्तीस प्लस चौथा दिया है तो three minus one three into D कितना होगा, माइनस चौदह माइनस छत्तीस आया बाईस, ठीक है, बाईस तिया छियासठ, छत्तीस में छियासठ घटा दो आ गया ना तीस। बोला ना एक तरीके नहीं दो दो तरीके से आंसर ला के इधर सेम वही क्वेश्चन है, आपको प्रैक्टिस करना है भाई, आपको अब देखना पड़ेगा, हर एक क्वेश्चन बताऊंगा तो टाइम निकल जाएगा। सेम ऑप्शन मेथड भी सेम वही है। ऑप्शन मेथड में क्या करना है कि अगर इस प्रकार से दिया रहेगा तो अब एक्स तो आपको निकालना ही पड़ेगा भाई, कुछ भी करो, एक्स जब तक नहीं निकालोगे तब तक आपका काम नहीं बनेगा। अब वही फार्मूला लगाना है, देख लो भाई सॉल्यूशन नोट करो, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं कि यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद थ्री एन प्लस वन है तो इसका सौवा पद क्या होगा। एनवा पद एन का मान दिया है, टी एन भी दिया है, ठीक है, एन की वैल्यू हंड्रेड रखे, थ्री एक सौ एक आ गया, ठीक है। श्रेणी चार सात दस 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 का एनवा पद क्या होगा, ए दिया है, चार। डी कैसे निकालते हैं, T two minus T one, सात माइनस चार तीन, A plus N minus one D का फॉर्मूला लगा है four plus three N minus three, three N plus one. यही क्वेश्चन दोबारा, ठीक है। किसी श्रेणी का one plus four plus seven plus ten plus, देखो यहाँ पर अब बोल दे कि सर्वांतर याद करो, लेकिन ये प्लस वाला भी आप लोग ध्यान मत दो, यहाँ कॉमा लगा है समझो, ठीक है। प्लस में आपका दिमाग घूम जाएगा क्योंकि चलो ठीक है ये भी दिया है, सर्वांतर में क्वेश्चन बन जाएगा, लेकिन यही अगर यहाँ पर पदों का योग बोल देता है तो फॉर्मूला चेंज हो जाता है, ठीक है। अभी नहीं बताऊंगा पदों का योग, अभी अपन कम से कम पचास क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, उसके बाद पदों का योग बताऊंगा, ठीक है। अगर फ्लिप पेज लिया था। अब दिया two root five plus root five plus zero का आठवां पद क्या होगा। अब रूट आया सर आपका घूम गया होगा, मेरे को पता है, तो भाई रूट आया तो टेंशन नहीं लेना भाई, अपन तो बैठे हैं ना यार बताने के लिए। सर पहले घूम जाता आप लोग का देख के, पता चल जाता क्वेश्चन देख के। क्या छठवां, two root five plus root five plus zero, ठीक है। सबसे पहले काम है डी निकालो, ए है पता है, A plus N minus one into D, आठवां पद याद करना मतलब ए भी दिया है, ठीक है। डी कैसे निकाल रहे हो, एकदम सिंपल, देखो root five minus two root five, क्या किए हैं, रूट फाइव को कॉमन ले दो, जब दोनों संख्या बराबर रहती है तो कॉमन ले लेना है, आंसर आ जाता है वन माइनस टू, तो आंसर क्या है वो रूट फाइव डी का वैल्यू माइनस में, लेकिन ठीक है यहाँ पर सॉल्व करना है कुछ, देखो two root five plus seven minus root five, two root five, फिर ये माइनस ये कर माइनस सेवन रूट फाइव, दो घटा minus five root five, simple simple question है यार। श्रेणी minus three minus five minus seven minus nine का उनतीसवां पद, इसमें आप गलत करोगे माइनस को देख के, तो माइनस के लिए मैं पहले क्लियर कर देता हूँ, डी निकालना है T two minus T one minus five, फिर माइनस लेना है, फिर अब माइनस क्वेश्चन का थ्री, अब ये minus minus plus minus five plus three, लेकिन बड़े संख्या में माइनस के कारण आया माइनस टू, ठीक। तो अट्ठाईसवां पद निकालना था, A plus twenty eight D मारक डी टी एन का मान माइनस फिफ्टी नाइन। आठवां क्वेश्चन में आते हैं, श्रेणी three plus five plus seven N का एनवा पद क्या होगा, तो एनवा पद के लिए क्या टी एन बराबर A plus N minus one into D, क्या चीज़ दिया इसमें, एनवा पद पूछा है और आपका दिमाग घूम गया होगा, तो इसको ऑप्शन रहेगा तभी बनेगा। देखो अगर ये नहीं रहता, मान लीजिए इसको छुपा देता, अब बोलोगे सर यहाँ तो टी एन नहीं दिया है, एन भी नहीं दिया है, तो हाँ तो इसका आंसर इतना ही लाना है, ठीक है, इतना ही आपको लेके आना है। सॉल्यूशन देख लो सेम है, ऑप्शन मेथड में भी वन टू थ्री रख के कर सकते हो। अब श्रेणी दो प्लस पाँच प्लस आठ का कौन सा पद तिरपन है, ये आया ना अब क्वेश्चन, कौन सा पद, मतलब आपको अब क्या निकालना है, अब आपको एन निकालना है, कौन सा पद आपका है जो तिरपन है। क्वेश्चन देख लिए, ठीक है, दो प्लस पाँच प्लस आठ, ए दिया है, ठीक दिया है, टी एन अंतिम पद है, ठीक है, डी निकाल दिए तीन, यहाँ टी एन रखे, ए रखे एन माइनस वन, ए आ गया आंसर अट्ठारह, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ऑप्शन मेथड, ऑप्शन मेथड आप लोग मत देखो, आप लोग के पास उतना टाइम नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। एक बार आपको रिव्यू दिखा देता हूँ, स्क्रीन स्क्रीनशॉट ले लेना भाई, वीडियो को थोड़ा शेयर वेयर कर देना, हमको भी थोड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। आज के लिए इतना ही रखते हैं, थैंक यू।